नमस्कार आदाब दोस्तों, मैं हूं फराज चौधरी, आप देख रहे हैं india fire news. आज लगभग बीसवां दिन है किसान आंदोलन को लगातार। 26 नवंबर का वो दिन था जब किसानों ने दिल्ली की तरफ कूच किया था, आंदोलन की शुरुआत हुई थी और आज बीसवां दिन लगातार है, मगर अभी भी हमारे सामने कोई तस्वीर साफ तरीके से नहीं आ पाई है कि आगे फ्यूचर में क्या होगा इस किसान आंदोलन का। एक तरफ सरकार है जो झुकने को तैयार नहीं है, अड़ी हुई है, तो दूसरी तरफ किसान हैं जिन्होंने अपनी मांग पक्की कर रखी है, साफ कर दिया है कि वो अपने मांगे पूरे कराए बगैर आंदोलन को ख़त्म नहीं करेंगे, वो दिल्ली की सरहदों को नहीं छोड़ेंगे। आज की वीडियो में मैं आपको जो तस्वीर दिखाने वाला हूं उस तस्वीर की आपको गहराई समझनी पड़ेगी। कैसे उस तस्वीर में हमारे तस्वीर में हमारे देश का एक जवान है, किसान तो है ही सड़कों पर, ऐसे ही हमारे देश का एक जवान है, एक सिपाही है जो किसानों के समर्थन में आगे आया है। अब आगे पता नहीं कब हमारे देश के इस जवान को, जो मैं फोटो में आपको दिखाऊंगा, कब इसको अपनी नौकरी से हाथ धोना पड़ जाए, कब इसको इसकी नौकरी से निकाल दिया जाए, क्योंकि आखिर इसने खालिस्तानियों का सपोर्ट किया है, इसने आतंकवादियों का सपोर्ट किया है, क्योंकि सरकार है, सरकार के नेता हैं बड़े-बड़े जो ये कहते हैं कि ये किसान आंदोलन में अर्बन नक्सल्स हैं, आतंकवादी हैं, खालिस्तानी हैं, तो उस देश के सिपाही ने, देश के जवान ने ऐसे लोगों का सपोर्ट किया है, समर्थन किया है। आपको मैं तस्वीर दिखा रहा हूँ, आपकी स्क्रीन पर है, जिसमें एक जवान खड़ा है जिसने हमारी आर्मी की, हमारी सेना की ड्रेस पहनी हुई है और हाथ में उसके बैनर है जिसमें अंग्रेजी में कुछ लिखा है, my father is a farmer, if he is a terrorist then I am also a terrorist. मैं आपको इसका हिंदी में ट्रांसलेट ट्रांसलेशन करके बताऊं तो इसमें लिखा है कि मेरा बाप भी किसान है, मेरे पिता जो हैं वो भी एक किसान हैं, अगर वो आतंकवादी हैं तो मैं भी एक आतंकवादी हूँ। ये लिखा है इस जवान के हाथ में जो बैनर है जिसने हमारे देश की फ़ौज की ड्रेस पहनी हुई है। अब ऐसा इसने क्यों कहा, हमें ये भी बात समझनी ज़रूरी है कि अगर मेरे पापा एक किसान हैं, मेरे पिता एक किसान हैं, अगर वो आतंकवादी हैं तो मैं भी आतंकवादी हूँ, क्योंकि जिस तरीके से केंद्र सरकार का रवैया रहा है, केंद्र सरकार के बड़े-बड़े नामी नेता हैं जो बड़े-बड़े पद पर बैठे हैं, उन्होंने भी ये जो बेतुके बयान दिए हैं कि किसान आंदोलन जो है उसमें सिर्फ खालिस्तानी हैं, उसमें देश के टुकड़े-टुकड़े करने वाले लोग हैं, आतंकवादी हैं, किसानों को आतंकवादी का दर्जा भी दे दिया गया है और साथ में अर्बन नक्सल्स भी हैं। कितनी ज़्यादा श्रेणी में किसानों को वहाँ बांट दिया गया है कि सिंघू बॉर्डर पर जो है वो आतंकवादी हैं, टिकरी बॉर्डर पर जो है वो अर्बन नक्सल्स हैं, गाज़ियाबाद बॉर्डर पर जो हैं वो खालिस्तानी हैं। इस तरीके से पूरे आंदोलन को बांटने की कोशिश की गई थी, जिसके बाद हमारे देश के इस जवान ने आगे बढ़कर समर्थन किया और ये फ़ोटो वायरल हो गया। आप इस फोटो को ऐसे देखिए कि ये फ़ोटो कितना नाजुक है और हमारे देश की जो मौजूदा हालात हैं ये उसको किस तरीके से बयान करता है कि आज हमारे देश का एक तरफ जवान है जो बैरिकेडिंग के इस तरफ है और एक तरफ हमारे देश का किसान है जो बैरिकेडिंग के इस तरफ है। दोनों आमने सामने खड़े हैं। देश का जवान भी मजबूर हो चुका है किसानों को मारने में, किसानों को पीटने में, किसानों को धमकाने में मजबूर कर दिया गया है जवान को हमारे देश के, जिसका काम होता है सरहद पर रक्षा करना या क्राइम्स को कम करना राज्य में, वो आज हमारे देश के किसान से लड़ रहा है। किसान जिसका काम अपने खेतों में हमारे लिए अन्न उगाना होता है, अन्नदाता कहते हैं हम जिसे, वो भी आज जवानों से उसे लड़ना पड़ रहा है। हालत ये हो चुकी है। पर इस जवान ने जो ये फ़ोटो वायरल किया, इस जवान ने, हमारे देश के सिपाही ने जो हाथ में ये बैनर लेकर इसने जो बातें बयान की कि हालत यह है कि हमारे देश के सिपाही भी अपना आप को आतंकवादी कहने पर मजबूर हो गए हैं। किसान आंदोलन ने ये एक जो थॉट पैदा किया है, आप देखिए थॉट जो पैदा किया है हम सबके अंदर कि अगर किसान आतंकवादी हैं, जिस तरीके से किसानों को कहा गया है सरकार के अलग-अलग नेताओं द्वारा, केंद्र सरकार हो या फिर अलग-अलग कार्यकर्ता हो या फिर जो छुटमुटिया नेता हो, उन्होंने भी इस तरीके के बयान दिए कि किसान आतंकवादी हैं वगैरह वगैरह। तो मजबूर ये हो गए जो किसान के बेटे हैं। ज़्यादातर आपको याद हो हमारे देश में कितना परसेंटेज जो है हमारे पॉपुलेशन का वो कृषि से जुड़ा हुआ है, वो किसान परिवार से जुड़ा हुआ है। और बॉर्डर बॉर्डर फोर्स हो, सिपाही में या आर्मी जितनी भी हो, नेवी फोर्स हो वगैरह, इन सब में आपको कई ऐसे लोग मिलेंगे, सफल कामयाब लोग मिलेंगे जो किसान परिवार से आते हैं, जिनके पिता, जिनके दादा, परिवार में से कुछ लोग किसान कृषि से जुड़े हुए हों। अब आप सोचिए ये बातें सुनकर उन पर क्या बीती होगी जब उनके परिवार को, उनके पिता को, उनके दादा को आतंकवादी कहा जाता होगा। और ये उसी का नतीजा है कि इस सिपाही को आगे आना पड़ा, आगे आना पड़ा, देश की जो फौज की ड्रेस है उसे पहनकर और हाथ में उसे ये बैनर लेना पड़ा। वो मजबूर हो गया खुद को आतंकवादी कहने पर। देश का जवान जिसका काम है आतंकवाद से लड़ना, देश की सरहदों की सुरक्षा करना, वो खुद ही को आज आतंकवादी मान रहा है। आप सोचिए देश हमारा किस तरफ जा रहा है। तो अभी तक हमारे सामने कोई तस्वीर साफ नहीं है आंदोलन के आगे क्या होगा। सरकार भी अड़ी हुई है, किसान भी अड़े हुए हैं। तो सोचिए ये कितने डर का माहौल है। आप सोचिए आगे अगर सुप्रीम कोर्ट में जो याचिका डाली गई है किसान आंदोलन को लेके, सड़कें साफ करवाने को लेके, 16 दिसंबर को उसकी सुनवाई है। अगर सुप्रीम कोर्ट कह देती है कि सारे किसानों को सड़कों से हटा दिया जाए, आंदोलन को ख़त्म करवाया जाए, आप सोचिए कितने डर का माहौल वो होने वाला है जब किसान जो हैं वो भी अपनी बात पर अड़े हुए हैं और जो जवान हैं, जितने भी सिपाही हैं, फोर्सेस वहाँ लगाई गई हैं बॉर्डर्स पर आंदोलन में, उन सबको जब ऑर्डर दिया जाएगा कि आप किसानों को हटाइए, तो सोचिए वहाँ कितना बड़ा वहाँ पर जो डर का माहौल है वो फैल सकता है और कितना हमें हिंसा भी देखने को मिल सकती है। आशा तो हम करते हैं कि हमें ऐसा कोई मंजर देखने को ना मिले, मगर कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है क्योंकि किसान भी अपनी बात पर अड़े हैं, वो भी वहाँ से हटने को राज़ी नहीं है जब तक उनकी मांग पूरी ना हो। इधर सरकार भी अपनी बात पर अड़ी हुई है, तीनों कृषि कानून को वापस वो नहीं लेने वाली है किसी कीमत पर। तो अगर ऐसा होता है तो आप सोचिए आगे, अभी तो सिर्फ आंदोलन है जो शांतिपूर्ण पर चल रहा है, आगे ये आंदोलन किस रूप में बदल सकता है इसका शायद आपको और हमें अनुमान भी नहीं होगा। खैर, आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल INDIA FIRE NEWS को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और बेल का आइकन दबाइए ताकि आपको सारी अपडेट्स मिलती रहें। मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।